Hello everyone, welcome to new video. आज के इस वीडियो में आप सभी को vargarmul के mahatvpurn prashn कराएंगे, तो इनको ध्यान से समझिएगा। परीक्षाओं में अधिकतर ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ पर देखिए एक बड़ा सा vargarmul का चिन्ह बना हुआ है, फिर पंद्रह कितना लिखा हुआ है, पंद्रह हजार छः सौ बारह लिखा हुआ है, प्लस का चिन्ह लगा है, फिर उसके अंदर भी vargarmul का चिन्ह बना है, एक सौ चौवन प्लस लिखा है, फिर vargarmul का चिन्ह बना है, दो सौ पच्चीस लिखा हुआ है। जब भी ऐसे प्रश्न आपके सामने आएंगे तो आप इनको आगे से मत सॉल्व करिएगा, पीछे से सॉल्व करिएगा। इसका यही तरीका है, तभी आप इसको सही सॉल्व कर पाओगे। अब यहाँ पर देखिए रूट कितना है, दो सौ पच्चीस है, तो रूट दो सौ पच्चीस का मान आपको पता है। प-, यहाँ पर देखिए अलग से इस तरह से करके समझिएगा। जैसे रूट दो सौ पच्चीस है तो इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, पंद्रह गुणे पंद्रह लिख सकता हूँ। पंद्रह गुणे पंद्रह लिखोगे तो कितना आएगा, दो सौ पच्चीस आएगा। तो आपको मैं बताया था जब रूट के अंतर्गत दो सेम संख्या हैं और आप vargarmul निकाल रहे हो, ये vargarmul ही है, तो ये क्या होता है, रूट से बाहर आ जाता है, तो कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। यानी जो रूट दो सौ पच्चीस लिखा हुआ है उसकी यहाँ पर क्या आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। तो यहाँ पर जब यहाँ पे पंद्रह आ जाएगा तो यहाँ पर देखिए एक बड़ा सा फिर से रूट लगा हुआ है। अगर आप देखें ध्यान से देखो तो ये बड़ा सा रूट एक सौ चौवन है तो एक सौ चौवन हो जाएगा। अब रूट दो सौ पच्चीस का मान कितना आप निकाल लिए हो, आपका पंद्रह आ चुका है। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे, इस तरह से पंद्रह लिखोगे। अब इसे मैं फिर से करके बताता हूँ और अच्छे से समझ में आएगा, चीज़ों को ध्यान से समझते हुए चलिए। पंद्रह हजार छह सौ कितना है, बारह है, प्लस अब जब इस रूट के अंतर्गत एक सौ चौवन प्लस आप कितना करोगे, पंद्रह करोगे, तो आपका कितना आ जाएगा, एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। आपका कितना हो जाएगा, पाँच चार नौ हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर। तो इस रूट के अंतर्गत मैं क्या लिख देता हूँ, एक सौ उनहत्तर लिख देता हूँ, वन सिक्स नाइन। अब देखिए एक सौ उनहत्तर का अगर आप vargarmul निकालो, मैं इस तरह से अगर लिख दूं एक सौ उनहत्तर, तो यहाँ पर देखिए इसका आप जब vargarmul निकालोगे तो क्या आएगा, तो इसका देखिए क्या होता है, तेरह गुणे अगर आप तेरह करोगे, vargarmul निकालना मैं काफ़ी बार बताया हूँ, ये vargarmul के थोड़े कठिन प्रश्न हैं, इनको इसलिए बताया जा रहा है। तो रूट के अंतर्गत देखिए सेम संख्या है तो ये रूट से बाहर आ जाएगा, तो इसका मान कितना हो जाएगा, तेरह। यानी ये जो रूट के अंतर्गत एक सौ उनहत्तर लिखा हुआ है इसकी जहाँ पर क्या आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। तो इस चीज को हम किस तरह से लिख सकते हैं, इस, इस तरह से लिखेंगे पंद्रह हजार छह सौ बारह प्लस, अब इसका मान कितना आ चुका है, तेरह, तो तेरह लिखिएगा। अब आप क्या करोगे, पंद्रह हजार छह सौ बारह प्लस क्या कर लोगे, तेरह कर लोगे, तो आपका कितना आ जाएगा, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस आ जाएगा। तो रूट के अंतर्गत पंद्रह हजार छह सौ कितना आएगा, पच्चीस। तो पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस का मान आपको पता है। तो जिन भी बच्चों को जैसे नहीं पता रहता है तो इसका बेसिक तरीका है पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस इस तरह से लिखिए, इसका इस तरह से क्या एलसीएम विधि से गुणनखंड निकाल लीजिए। देखिए अगर आप पच्चीस गुणे पच्चीस करते हो तो कितना होता है, छह सौ पच्चीस होता है। अगर आप एक सौ पच्चीस, आपको दिखाई देना चाहिए, एक सौ पच्चीस गुणे एक सौ पच्चीस करोगे तो कितना आएगा, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस आएगा। यानी अगर हम रूट के अंतर्गत इस तरह से क्या लिख दें, एक सौ पच्चीस गुणे एक सौ पच्चीस कर दें, तो देखिए रूट के अंतर्गत दो सेम संख्याएं हैं, ये दोनों सेम है, तो इसका एक पेयर बाहर आ जाएगा, तो यानी एक सौ पच्चीस बाहर आ जाएगा, तो एक सौ पच्चीस इसका क्या होगा, आंसर होगा।
जब भी इस टाइप का प्रश्न पूछा जाएगा तो आप इसी तरह से करोगे तो आप सही से कर पाओगे, वरना आप गलत कर दोगे। अगला सवाल है देखिए दूसरा, रूट छह सौ पच्चीस बटे रूट एक सौ चौवालीस प्लस ग्यारह बटे बारह है। ये प्रश्न देखिए आपको इस तरह से भी पूछा जा सकता है। कैसे? जैसे एक बड़ा सा रूट इस तरह से बना देगा, इसके अंतर्गत ऊपर 625 लिख देगा, नीचे क्या है 144 है तो 144 लिख देगा, प्लस ग्यारह बटे बारह है तो प्लस ग्यारह बटे बारह लिख देगा। ये प्रश्न सेम प्रश्न इस तरह से भी पूछा जा सकता है। इसका मतलब क्या होता है, जैसे बड़ा सा रूट लगाओ 625, इसका मतलब 625 का भी रूट लगा है, 144 के ऊपर भी रूट लगा है। इसे तोड़कर आप इस तरह से भी लिख सकते हो समझने के लिए। तो देखिए रूट 625 का मान कितना बताया था, 25 गुणे 25 करोगे 625 आएगा। जब 625 का आप एलसीएम विधि से गुणनखंड निकालोगे तो कितना आएगा आपका, 25 गुणे 25 आ जाएगा। समझ रहे हो? तो 25 गुणे 25 करोगे कितना आएगा, 625। तो देखिए कुछ का आप याद रखा करिएगा जिससे सवाल को लगाने में इजी होगा। तो रूट 625 का मान कितना होता है, 25 होता है। बटे का चिन्ह लगाओगे, रूट 144 का मान कितना होता है, 12 होता है। अगर आप 12 गुणे 12 करोगे तो कितना आएगा, 144 ही आएगा। तो 12 दोनों सेम संख्या इनका पेयर बन जाता है, तो ये क्या हो जाता है, रूट से बाहर आ जाता है। तो इसीलिए 144 का मान कितना आ गया, 12। अब यह प्लस ग्यारह बटे बारह लिखा हुआ है तो प्लस आप ग्यारह बटे बारह यहाँ पे लिख लेना। अब इसे आप भिन्न का जोड़ बन गया है तो आराम से सॉल्व कर सकते हो। जब आपका एलसीएम क्या है, बराबर है, ये भी बारह ये भी बारह है, तो अंश को आप जोड़ लोगे। जब आप अंश को जोड़ोगे तो पाँच एक कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, दो एक कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, छत्तीस बटे नीचे कितना आ जाएगा, बारह। बारह से छत्तीस को काट सकते हो, बारह के बारह, बारह तिया कितना होता है, छत्तीस होता है। तो इसका आंसर कितना निकल कर आया है, तीन। इस टाइप के जब भी प्रश्न आएंगे तो डरा मत करिएगा। लोग क्या हो जाते हैं, रूट देखते ही भयभीत हो जाते हैं, तो प्रश्नों को छोड़ देते हैं। अगर आप लगाओगे इसी तरह से आराम से आप भी लगा सकते हो। अगला प्रश्न है देखिए तीसरा, आठ बटे रूट एक्स बराबर बहत्तर बटे एक सौ आठ। इसमें देखिए आपको बहुत सारा सब कुछ सीखने को मिलेगा, इस प्रश्न को बता रहा हूं जब मैं। यहाँ पर देखिए आठ से आप बहत्तर को काट सकते हो। अब बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आया होगा कैसे काट सकते हो। पहले मैं इसको जैसे है उसी तरह से करता हूँ, इसके बाद बेसिक तरीके से भी बताऊंगा। यहाँ पर अगर आप आठ से बहत्तर को काटोगे, इस टाइप के चीज़ों सीखे रहिएगा। अगर बराबर का चिन्ह है और यक्स उक्स का मान निकालना हो तो आठ से आप इस साइड साइड में आराम से काट सकते हो। तो आठ एक के आठ हो जाएगा, आठ नवा कितना होगा, बहत्तर होगा। नौ से एक सौ आठ को काट सकते हो, नौ एक के नौ हो जाएगा, फिर यहाँ पे नौ एक के नौ हो जाएगा, नौ दूना कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए रूट एक्स का गुणा अगर हम इधर करेंगे तो कितना हो जाएगा, बराबर के इस साइड में सब कुछ कट चुका है तो रूट एक्स ही होगा।
अब बारह का गुणा इधर करोगे तो कितना आएगा, आठ इक्का आठ हुआ था तो बारह के कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अब देखिए इधर बारह बराबर कितना है, रूट एक्स, तो जिसका मान निकालना होता है उसको हम इधर भी लिख सकते हैं, तो इसको हम रूट एक्स बराबर कितना लिख सकते हैं, बारह इधर है तो इधर भी ला सकते हो। अब देखिए इधर क्या है, रूट का चिन्ह लगा हुआ है, इधर क्या है, बारह है। तो जब अगर आप रूट हटाओगे तो दोनों तरफ आपको क्या वर्ग करना पड़ेगा। तो अगर आप इसका वर्ग कर दोगे और इसका वर्ग कर दोगे तो इसका मतलब जानते हो रूट जो होगा हट जाएगा। क्यों हट जाएगा पता है? अगर रूट यक्स का पावर टू है, जैसे रूट यक्स का पावर टू है, इसे क्या आप लिख सकते हो, इसे आप रूट यक्स इंटू क्या रूट यक्स लिख सकते हो। तो root x into root x का मतलब आप इस तरह से लिख सकते हो, रूट के अंतर्गत यक्स इंटू यक्स लिख सकते हो। इसका देखिए एक पेयर बन गया, दो सेम संख्या है तो ये रूट से बाहर आ जाएगा, तो इसका मान कितना होगा, यक्स होगा। इतना बेसिक से शायद ही कोई आपको बताया होगा आज तक। तो इसका मान कितना आ जाएगा, यक्स आ जाएगा, बराबर बारह का पावर टू है तो बारह का पावर टू का मतलब एक सौ चौवालीस होता है, तो यक्स का मान कितना निकल कर आया, एक सौ चौवालीस। ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो ध्यान दिए रहिएगा जब भी इस टाइप का कंडीशन पैदा हो जाए, जैसे यहाँ पर क्या था, रूट यक्स था और बराबर एक सौ चौवालीस लिखा हो, और अगर आपसे कोई पूछे कि यक्स का मान बताइए तो दोनों तरफ आपको क्या वर्ग करना पड़ेगा। समझ रहे हो कि नहीं? इस टाइप का कंडीशन आ जाए तो आप ऐसे सवालों को लगा सकते हो। अब इसका बेसिक तरीका जो मैं बताने वाला था वो क्या होगा, थोड़ा लंबा पड़ जाएगा। कैसे होता है, जैसे देखिए रूट एक्स का गुणा आप बहत्तर में करो, रूट एक्स का गुणा अगर आप बहत्तर में करोगे तो कितना हो जाएगा, बहत्तर कितना, रूट एक्स इंटू कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। अब ये देखिए एक सौ आठ का गुणा आप आठ के साथ कर सकते हो, क्योंकि ये देखिए बटे में है तो बराबर के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, गुणे में हो जाएगा। अगर ये बटे में यानी भाग में तो इधर आएगा गुणे में हो जाएगा, तो आठ गुणे आपका कितना हो जाएगा, एक सौ आठ हो जाएगा। अब जरा चीज को समझिए, आठ जो है इसके साथ गुणे में है, अगर हम बराबर किधर लाएंगे क्या हो जाएगा, बटे में हो जाएगा, तो बटे में आप क्या आठ लिख सकते हो। इसीलिए हमने क्या किया, आठ से बहत्तर को डायरेक्ट ही काट लिया। वैसे आप ला कर काटते तो आठ नौ बहत्तर होता। अब यहाँ पर देखिए नौ जो है इसके साथ गुणे में, अगर आप इधर लाओगे तो क्या होता, बटे में होता, तो नौ से आप क्या एक सौ आठ को काटते, तो इसीलिए हमने यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ तो आराम से ही काट सकते हो। बातें आप, आपको मेरी समझ में आ गई होंगी, छोटी छोटी चीजें सीखे रहोगे तो कैलकुलेशन बहुत इजी हो जाएगा। तो इस वीडियो का आखिरी और लास्ट प्रश्न है, रूट दो सौ पच्चीस बटे सोलह गुणे रूट दो सौ छप्पन बटे पंद्रह गुणे तीन सौ चौबीस बटे अट्ठारह है। ये प्रश्न देखने में काफ़ी बड़ा लग रहा है, लेकिन अभी देखिए किस तरह से सॉल्व होगा। बस आप vargarmul थोड़ा याद रखे रहेंगे तो सवाल और इजी तरीके से लगेगा। यहाँ पर रूट दो सौ पच्चीस का मान कितना होगा, पंद्रह होगा, क्योंकि पंद्रह गुणे पंद्रह करोगे दो सौ पच्चीस आएगा, तो पंद्रह इसका होगा। बटे सोलह है तो सोलह लिखना, गुणे दो सौ छप्पन किसका होता है, सोलह गुणे सोलह करोगे तो कितना आएगा, दो सौ छप्पन आएगा, तो यहाँ पे सोलह आ जाएगा, बटे में पंद्रह है तो पंद्रह लिखेंगे, गुणे 324 लिखा हुआ है। अगर आप इसे 324 लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन 324 को भी अगर मैं तोड़ लूँ तो कितना हो जाएगा, आठ अठाई चौंसठ, अट्ठारह गुणे अगर आप अट्ठारह कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 324 आ जाएगा। तो 324 की जगह पर आप अट्ठारह गुणे अट्ठारह लिख सकते हो। नीचे बटे में अट्ठारह तो अट्ठारह लिख लेना। अब अट्ठारह से अट्ठारह कट जाएगा, सोलह से सोलह कट जाएगा, पंद्रह से पंद्रह कट जाएगा, सिर्फ आपका अट्ठारह बचा हुआ है। तो थोड़ा आप टैलेंट रखेंगे तो मज़ा आ जाएगा मैथ के सवाल को लगाने में। तो यहाँ पर इसका आंसर कितना आ चुका है, अट्ठारह आ चुका है। तो वीडियो की यहीं पे समाप्ति होती है। आप सभी लोगों को कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा। चार प्रश्न में मैं बताया, चारों अलग टाइप के थे। तो इस तरह से आप कम से कम बीस पच्चीस प्रश्न आराम से कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करना। Thanks for watching, I love you.